फ़र्स्ट प्रोडक्ट्स में से एक रेशम है। रेशम यानी सिल्क, एक प्राकृतिक रेशा, जिससे दुनिया भर में एक खास किस्म के कपड़े तैयार किए जाते हैं। रेशम से तैयार किए गए कपड़े बहुत ही ज़्यादा सॉफ्ट, चमकदार और मज़बूत होते हैं। रेशम के इन कपड़ों की एक और सबसे बड़ी खासियत ये होती है कि ये गर्मी के मौसम में ठंड और ठंड के मौसम में गर्माहट का एहसास कराते हैं। लेकिन क्या आपको पता है कि रेशम के कपड़ों को तैयार करने के लिए रेशम के धागे की ज़रूरत होती है, जो कि बॉम्बिक्स मोरी यानी कि सिल्क वॉर्म नाम के कीट से प्राप्त होता है। लेकिन ऐसे में सवाल उठता है कि आखिर रेशम कीट से रेशम कैसे प्राप्त किया जाता है, इन कीड़ों का जन्म कैसे होता है और सबसे इंपॉर्टेंट इन्हें पाला कैसे जाता है। दोस्तों, अगर आप भी इन सवालों का जवाब जानना चाहते हैं तो इस वीडियो में अंत तक जरूर बने रहिएगा। तो चलिए बिना टाइम वेस्ट किए हुए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। फैशन के इस दौर में रेशम से तैयार कपड़ों का चलन काफी तेजी से बढ़ रहा है, जिसके कारण मार्केट में इनकी डिमांड भी दिन प्रतिदिन बढ़ती जा रही है। और रेशम की मांग को देखते हुए आज चीन और जापान समेत भारत, इटली, स्पेन, फ्रांस जैसे कई देशों में व्यवसाय के उद्देश्य से रेशम के कीड़ों का पालन किया जा रहा है। रेशम कीट पालन में शहतूत के पेड़ या फिर यूँ कहें कि इनकी पत्तियों का एक महत्वपूर्ण कंपोनेंट है, जिसके बिना आप रेशम कीट के पालन की कल्पना भी नहीं कर सकते। दरअसल शहतूत एक पेरेनियल ट्री होता है, यानी इस पेड़ को एक बार लगा देने के बाद इसमें इतनी ज्यादा पत्तियाँ आती हैं कि ये अगले 15 वर्षों तक रेशम कीट के भोजन की व्यवस्था कर देता है। वैसे क्या आपको पता है कि रेशम के कीड़ों से रेशम प्राप्त करने की कला सबसे पहले चीन में विकसित हुई थी। चीन के लोगों को ये कला आज से 4000 साल पहले ही मालूम पड़ गई थी। कहते हैं कि चीन की रानी सीलिंग she ने एक बार गलती से एक रेशम के कीट को पानी में डाल दिया था। अगले दिन रानी ने पानी वाले बर्तन में से रेशम के धागे निकलते देखे। तभी से चीन में रेशम के कीड़ों को पालना आरंभ कर दिया गया। इन धागों के प्रयोग से वहां कपड़े बुनने का काम शुरू हुआ। कहा जाता है कि ये रेशम के कपड़ों की बुनाई का रहस्य कई दशकों तक चीन के लोगों ने बाहर के देशों से छिपा कर रखा। हालाँकि बाद में जापान के राजा ने अपने जासूसों को भेजकर इस रहस्य की जानकारी हासिल कर ली। जापान के ये जासूस चीन से रेशम के कीड़ों के कुछ अंडों को छुपाकर जापान ले आए थे और फिर जापान से ये कला धीरे-धीरे पूरी दुनिया के बाकी हिस्सों में फैल गई। दोस्तों, अगर बात करें भारत की, तो यहाँ शहतूत के पेड़ों पर कीटों द्वारा रेशम उत्पादन का काम मुख्य रूप से पश्चिम बंगाल, कर्नाटक, जम्मू और कश्मीर, आंध्र प्रदेश और तमिलनाडु में किया जाता है। अब आइए जानते हैं शहतूत की पत्तियों पर रेशम कीट को पाला कैसे जाता है, एक रेशम कीट का जन्म कैसे होता है, इनकी प्रजनन प्रक्रिया कैसे होती है, कैसे ये विकास करते हैं और किस तरह से इनसे रेशम प्राप्त किया जाता है। यहाँ सबसे पहले तो आप ये जान लीजिए कि जब रेशम कीट पूरी तरह से विकसित हो जाते हैं तो इन्हें रेशम तितली कहा जाता है।
रेशम तितली की प्रजनन क्रिया भी अन्य जंतुओं की तरह होती है। इनमें भी नर और मादा का मिलन होता है, लेकिन ये मिलन सामान्य कीटों की तरह महज कुछ मिनटों का नहीं होता, बल्कि इनमें छह से सात घंटों का मिलन होता है। मिलन की इस प्रक्रिया के बाद नर मादा से अलग हो जाता है और लगभग एक हफ़्ते इनमें मादा अंडे देने की स्थिति में आ जाती है, जिसके बाद मादा अंडे देती है। जैसा कि आप यहाँ देख सकते हैं कि कैसे ये मादा रेशम तितली यहाँ अंडे दे रही है। दोस्तों, उम्मीद है आपने आज से पहले ऐसा अद्भुत नज़ारा नहीं देखा होगा। वैसे दोस्तों, आपकी नॉलेज के लिए बता दें कि एक रेशम तितली एक बार में 300 से 400 अंडे देती है और इनमें सबसे खास बात यह होती है कि अपने पूरे जीवन काल में सिर्फ़ एक बार ही अंडे देती।